नमस्कार देश्की वित्यमंत्री श्रीमति इंदिर्मला जी वित्यराज्यमंत्री श्रीपंकर चोदरी जी डॉक्टर भागवत कराड जी RBI गवर्नर श्रीशक्तिकात्यदास जी बैंकिंग सेक्टर के सभी दिग्यच भारतिय उद्योग जगत के सभी सन्मानित साथी कारकम में जुडे सभी अन्य महानुभाव देवी और सज्जनो मैं जब से यहां आया हूँ जो कुछ भी सुना उसमें विश्वास ही विश्वास नजर आ रहा है एन्य हमारा कॉंफिडेंस लेवल इतना वाइब्रन्ट हो यह अपने आप में बहुत बड़ी संभावनाओं को संकल्प में परिवर्टित करते हैं और सब मिलकर के चले तो संकल्प को सिध्धी क्राप्त करने में मैं नहीं मनता हूं कि देर लगेगी किसी भी देश की विकास यात्रा में एक ऐसा समय आता है जब वो देश नई छलां के लिए नए संकल्प लेता है और फिर पूरे राष्ट की शक्ति उन संकल्पों को प्राप्त करने में जुड़ जाती है अब आज़ादी का अंदोलन तो बहुत लंबा चला था 1897 विशेशुप से उसको इतियास कार एक सुत्र में बात करके भी देखते हैं लेकिन 1942 और 1930 धांडी यात्रा और क्विट इंडिया यह दो ऐसे टर्निंग पॉइंट थे जिसको हम कह सकते हैं कि वो एक ऐसा टाइम था जो देश को चलांग लगाने का मूड बनाया था तीस में वो जो चलांग लगी वो देश फर में एक माहूल बना दिया और 42 में जो दूसरी चलांग लगी उसका परणाम 1947 में आया यह यह जो मैं चलांग की बात कर रहा हूं आज के 75 साल में और अब ऐसी अवस्था में हम पहुंचे हैं कि सच्चे अर्थ में यह चलांग लगाने के लिए जमीन मजबूत है कि टार्गेट ताय है कि बस कि चल पढ़ना है और मैंने लाल के लिए से कहा था पंदर आगस को कहा था यही समय है सही समय है आप सभी नेशन मिल्लिंग के इस महा युग्य के प्रमुक्ष टेक होल्डर से और इसलिए भविश्य की तयारियों को लेकर आपका समवात यह दो दिवस का आपका मन्थन आपने मिल बैठकर के जो एक रोड में सोचा होगा आपने जो निर्णे किये होंगे मैं समझता हूँ सारी बाते अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है साथ यह सरकार ने बीते छे साथ वर्सों में बैंकिंग सेक्टर में जो रिफॉर्म्स किये बैंकिंग सेक्टर का हर तरह से सपोर्ट किया उस वजह से आज देश का बैंकिंग सेक्टर बहुत ही मजबुत स्थिति में है आप भी यह मैसूस करते हैं कि बैंकों की फाइनांसियल हेल्थ अब काफी सुद्री हुई स्थिति में है 2014 के पहले की जितनी भी परिशानियां थी जितनी भी चुनवतियां थी हमने एक-एक करके उनके समाधान के रास्ते तलाश हैं हमने एन पीएज की समस्या को एड्रेस किया बैंकों को रीकेपिटिलाइज किया उनकी ताकत को बढ़ाया हम आई बीसी जैसे रिफॉर्म्स लाए अनेक कानूनों में सुधार किये डेट रिकवरी टिमिनोल को ससकती किया कोरोन अकाल में देश में एक डेडिकेटेड स्ट्रेस एसेट मेनेजमेंट वर्टिकल का गठन भी किया गया इनी फैसलों से आज बैंकों की रिजॉलुशन और रिकवरी बैतर हो रही है बैंकों की स्थिती मजबूत हो रही है और एक इनहरेंट स्ट्रेंथ उसके भीतर पाई जा रही है सरकार ने जिस पारदर्सीता और प्रतिवद्धता के साथ काम किया है उसका एक प्रतिवीम बैंकों को वापस मिली राशी भी है हमारे देश में जब बैंकों से कोई उठा के भाग जाता है तो चर्चा बहुत होती है लेकिन कोई दम वाली सरकार वापस लाती है तो इस देश में कोई चर्चा नहीं करता है पहले की सरकारों के समय जो लाखों करोड रुपे फसाए गए थे उनमें से पांच लाख करोड रुपे से अधिक की रिकवरी की जा चुकी है हो सकता है आप उस लेवल के लोग बैटें आपको पांच लाख करोड बहुत बढ़ा नहीं लगता ओगा क्योंकि जीस पकार थे सोच बनी हुई थी यहां बैठे हुए उन लोगों की नहीं ओग इसा मुझे पुरा पक्का विश्वास है कि लिकिन शोप्ट बनी हुई थी बैंक हमारी यहां बैंक में जो है वो भी हमारा ही है वहां रहे या मेरे हां रहे क्या फरक पड़ता है और जो चाहाँ वो मांगा जो मांगा वो मिला और बाद में पता नहीं था कि 2014 में देश निर्णे कुछ और कर देगा कि सारी सित्या साफ हो गई है कि साथ यह पैसे बापिस लेने वाला है कोशिस है कि नीतियों का भी आधार लिया है कानून का भी आधार लिया है कि डिप्लोमेटिक चैनल का भी उप्योग किया है और मेसेज भी बहुत हाँ है कि यही एक रास्ता है लौट आई है कि और यह प्रक्रिया आज भी चल रही है कि नेशनल एसेट रीकंस्ट्रक्शन कंप्री इसके गठन से और 30,000 करोड रुपय से अधिक की सरकारी गारंटी से भी लगभग दो लाग करोड रुपय के स्ट्रेस असेट आने वाले समय में रिजॉल्व होने का अनुबार है हम सभी यह भी देख रहे हैं कि पुब्लिक सेक्टर बैंकों के पूरे बैंकिंग सेक्टर की एफिकसी बड़ी है और मार्केट से फंड्रेज करने में भी बैंकों को मदद मिल रही है साथ वे जितने भी कदम उठाए गए हैं जितने भी रिफॉर्म किये गए हैं इससे आज बैंकों के पास एक विशाल और मद्बूत केपिटल बेस बड़ा है आज बैंकों के पास अच्छी खासी लिक्विडिटी है एन पी एज की प्रोविजनिंग का बैकलॉग नहीं है पब्लिक सेक्टर बैंकों के एन पी ए आज पांच सालों में सबसे कम है ही कोरोना काल के बावजूद इस फाइनांशिल येर के पहले हाफ में हमारे बैंकों की मजबूती ने सबका ध्यान खीचा है इस वज़े से अंतराश्ट्री एजन्सीज भी भारत के बैंकिंग सेक्टर का आउटलूग अपग्रेड कर रही है साथियों आज भारत के बैंकों की ताकत इतनी बढ़ चुकी है कि वो देश की एकोनोमी को नई उर्जा देने में एक बड़ा पूश्ट देने में भारत को आत्म निर्भर बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभा सकते हैं मैं इस फेश को भारत के बैंकिंग सेक्टर का एक बड़ा माइल्स्टोन मानता हूं लेकिन आपने देखा होगा माइल्स्टोन एक तरह से हमारी आगे की यात्रा का सुचक भी होता है मैं इस फेश को भारत के बैंकों के एक नए स्टार्टिंग पॉइंट के रुप में भी देख रहा हूं आपके लिए यह देश में वेल्स क्रियेटर्स और जॉब क्रियेटर्स को सपोर्ट करने का समय है जो अभी आर्बियाए गवर्णन ने जॉब क्रियेशन की चर्चा की मैं समझता हूं यह समय है आज समय की मांग है कि अब भारत के बैंक अपनी बैलेंस इट के साथ साथ देश की बैलेंस इट को बढ़ाने के लिए भी प्रोएक्टिव होकर काम करें कस्टमर आपके पास आपकी ब्रांच में आए यह इंतजार मत कीजिए कि आपके कस्टमर की कंपनी की एम एसे मिश की जरूरतों को एनलाइज करके उनके पास जाना होगा उनके लिए कस्टमाइज सोलूशन देने होंगे जैसे मैं उधान देता हूं कि उत्तरपुदेश के बुंदेल खंड इलाके में और तमिल नाडु में दो डिफेंस कोरिडॉर बने हैं अब सरकार तेजी से वहां काम कर रही है क्या उस कोरिडॉर के आसपास जुड़ी हुई जितनी बैंक ब्रांचीज है क्या कभी उनको आपने बुलाया उनसे मिटिंग की कि डिफेंस कोरिडॉर बन रहा है मतब पुरा डिफेंस का नया सेक्टर यहां रहा है बैंक प्रोएक्टिवली क्या कर सकती है डिफेंस कोरिडॉर आने से यह यह चीज़ आने की संभावना है कौन कौन कैप्टन्स हैं जो इसमें आएंगे कौन छोटे-्छोटे छोटे चेन होंगे एमस में होंगे जो इसकी सपोर्ट सिस्थिम आएंगे इसके लिए हमारा बैंक का एप्रोच क्या होगा प्रोएप्रोचर क्या होगा थे हमारी अलग-अलग प्राइने में बिलम नहीं लगेगा लेकिन ठीक है भाई सरकाने डिफेंस पर बनाया है लेकिन वहरा तो उसी पर ध्यान है क्यों अरबी साल से मारे एक क्लाइंट है चल रही है गाड़ी बैंक भी चल रही है उसका भी चल रहा हो गया इस से होने वाला नहीं है कि आप साथ्यों आप एप्रूर हैं और आपने सामने वाला इप्लीकंट है अब दाता है और सामने वाला याचक इस भावना को छोड़कर अब बैंकों को पार्टनर्शिप का मोडल अपनाना होगा जैसे अब बैंक ब्रांच के स्तर पर यह लक्ष तय किया जा सकता है कि वो अपने ख्षेतर के दस नए युवाओं या दस लगू द्यमियों के साथ मिलकर उनका व्यापार बढ़ाने में मदद करेगी कि मैं जब स्कूल में पढ़ता था उच्जमाने में बैंक को अकर आश्च्रेकर नहीं होगा था और उस समय मुझे बराबर याद है साल में कम से कम दो बार बैंक के लोग हमारी स्कूल में आते थे स्कूल में और बैंक में खाता क्यों खूलना चाहिए छोटे-छोटे बच्चों को गल्ला दे कर गे उसमें पैसा क्यों बचाना चाहिए यह समझाते थे क्योंकि तब वो सरकारी करन नहीं हुआ था तब आपको लगता था कि मेरी बैंक है मुझे इसकी चिंता करनी है एक कॉंपुटिशन भी थी और बैंकिंग और फाइनशल वर्ल का बैंकिंग सेक्टरी आम सामान ने मान भी को एक ट्रेनिंग भी जरूर थी कि सभी बैंक को ने काम किया है राश्ट्रिय करन होने के बाद साइद मिजाग बढ़ला है लेकिन 2014 में बैंक की इस शक्ति को मैंने पहचान करके जब उनको आवाहन किया कि मुझे जंधन एकाउंट का मुमेंट खड़ा करना है कि मुझे गरीब की जोपड़ी तक जा करके उसको बैंक खाते खुलवाने है कि जब मैं मेरे अपसरों से बात कर रहा था तो बहुत विस्वास का माहूल नहीं बनता था कि आश्रंका रहती थी कि यह कैसे होगा तो मुझे कहता था भाई एक जमाना था आप बैंक के लोग स्कूल में आते थे है कि तहीं तो करो इतना बड़ा देश और सिर्फ 40 प्रतिशन लोग बतिक से जुड़े हो सांट प्रतिशन बार हो ऐसा कैसे हो सकता है खैर बात चल पड़िए और यही बैंकिंग सेक्टर के लोग राष्ट्रिय करन हो चुकी बैंकों के लोग जो बड़े बड़े उद्योपतियों के साथ ही बैठने की आदत बन चुके थे वो लोग जब देश के सामने एक लक्ष रखा कि हमें जन्धन एकाउन खोलना है मैं आज गर्व के साथ सभी बैंकों का उलेक करना चाहूंगा सभी बैंकों के हर छोटे मुटे मुलाजिम का उलेक करना चाहूंगा जिन्हों ने सपन को साकार किया और जन्धन एकाउन फाइनांसल इंक्लूजिन की दुनिया में दुनिया के सामने एक बहतरीन उधारन बन गया यह अपिके तो प्रुसात्य हुआ है और मैं मानता हूं कि प्रधान मंत्री जन्धन जो मिशन निकला वो बिज बोया था तो 2014 में लेकिन आज इस कठीन से कठीन कालखन में दुनिया डगमगाई भारत का गरिप्टी का रहा क्योंकि जन्धन एकाउन की ताकत थी जिन जिन बैंक के कर्मचारियों ने जन्धन एकाउंट खोड़ने के लिए महनत की है गरीब की जोपड़ी में जाता था बैंक का बाबू कोट पेंट टाइप पहने हुए व्यक्ति गरीब के घर के सामने खड़े रहते थे उस समय तो साइब लगा होगा सरकार का एक कारकम लेकिन मैं कहता हूं कि जिनों ने इस काम को किया है इस पेंडेमिक के कालखंड में जो गरीब भूखा नहीं सोया है उसका मुंडिया उन बैंक के लोगों के खाते में जाता है कोई काम कोई पुर्शान कभी भी बेकार नहीं जाता है एक सची सोच के साथ सत्य निश्णा से किया हुआ काम एक कालखंड आता है जब परणाम देता है और जन्धन अकाउंट कितना बड़ा परणाम देता है हम देख रहे हैं और हमें एकॉनामी ऐसे नहीं बनानी है कि उपे इतनी मजबूत होती इतनी मजबूत होती की मजबूती का बोज इतना हो कि नीचे सब कुछ दब जाए हमें बैंकिंग ववस्ता नीचे भी गरीब से गरीब तक उतनी मजबूती देनी है ताकि उपर जाती हुई एकॉनामी जब उपर भी बड़ा बल्क बनेगा तो इस दोनों का सामर्थ से भारत पुष्ट होगा और मैं मानता हूँ कि हमने उसी एक सोच के साथ कल्पना करते हैं अब कल्पना कर सकते हैं कि जब स्थानिय व्यपारियों को यह एहसास होगा कि बैंक और उसके कर्मचारी उनके साथ खड़े हैं मदद के लिए खुद उनके पास आ रहे हैं तो इनका आत्मविश्वास कितना बढ़ जाएगा आपके बैंकिंग के अनुभाव का भी उन्हें बहुत लाब होगा साथियों मैं जानता हूं कि बैंकिंग सिस्टिम की हिल्थ के लिए यह बहुत जरूरी है कि वाइबल प्रोजेक्ट ही पैसा लगाए लेकिन साथ ही प्रोजेक्ट को वाइबल बनाने में हम प्रोएक्टिव भुविगा भी तो निभा सकते हैं कि वाइबल्टिक लिए कुछ एक ही रिजन नहीं होते हैं हमारे जो बैंक के साथ ही है वो एक और काम कर सकते हैं आपको एक भली भाती पता होता है कि आपके खेतर में किस-किस की आर्थिक शमका कितनी है ब्रांच के नजर के दाइरे में बाहरे नहीं होता है वो उस धर्ती की ताकत को जानता है आज जो पांच करोड रुप्य का लोन आप से लेकर जा रहा है इमामदारी से समय पर लोटा रहा है आप उसकी ख्षमता बढ़ाने में भी तो मदद कर सकते हैं आज जो पांच करोड रुप्य का लोन लेकर बैंक को वापस कर रहा है उसमें कल को कई गुना जादा लोन लेकर लोटाने का सामर्थ पैदा हो इसके लिए आपको उसे आगे चड़ करके बढ़ चड़ करके सपोर्ट कर रहा चाहिए अब जैसे आप सभी पी एलाइ स्कीम के बारे में जानते हैं और अजकी इसके भी उलेक भी होगा इसमें सरकार भी कुछ ऐसा ही कर रही है जो भारत के मैनुफेक्टरर्स हैं वो अपनी केप्रिसिटी कई गुना बढ़ाएं खुद को ग्रोप गल कंपनी में बढ़ ले इसके लिए सरकार उने प्रोडक्शन पर इंसेंटिव दे रही है आप खुद सोचिए आज भारत में इंफ्रास सक्टर पर रिकॉर्ड निविस हो रहा है या है लेकिन भारत में इंफ्रास्रक्टर से जूरी बड़ी कंपनियों कितनी है भैर हम पिछली सताब्ले के जो इनफ्रास्रक्ट्र ठेद पिछली सताब्ली के इंफ्रास्रिक्टर के ओशकेल थे पिछली सर्थाब्दी के इंफ्रस्ट्रक्टर की जो टेकनोलोजी है उसी में गुजाना करने वाले हमारे इंफ्रस्ट्रक्टर के ख्षेत्र की जो कंपनियां है वो काम करेगी तो 21 सदी के सपने पूरे हो सकते हैं क्या नहीं हो सकते आज अगर उसको बड़े बिल्डिंग बनाना है लार्ट स्केल पर काम करना है बड़ा बुलेट ट्रेंड का काम करना है तो उसको एक्विप्मेंट भी बहुत बहेंगे लगेंगे उसको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी हमारे बैंकिंग सेक्टर के लोगों के मन में आता है कि मेरी बैंक का एक क्लाइंट ऐसा होगा इंफ्रसेक्टर में है जो दुनिया के पांच बड़ों में उसका नाम भी होगा यह इच्छा क्यों नहीं बहुत है मेरी बैंक बड़ी ह मेरे देश की ताइक बड़े गे नहीं बड़े गी और हमें हर शेत्र में देखना है कि हम दुनिया में सबसे बड़े एसे अलग अलग शेत्र में कितने महरती तयार करते हैं हमारा एक खिलाडी जब एक gold medal लेकर के आता है ना gold medal लेने वाला तो एक ही होता है लेकिन पूरा हिंदुस्तान अपने आपको golden एरा में देखता है यह ताकत जीवन के हर खेत्र में होती है भारत का कोई एक बुद्धिवान वेक्ति कोई एक बैग्यानिक अगर nobel prize लेकर के आता है तो पूरे हिंदुस्तान को लगता है हाँ यह मेरा nobel prize है यह ownership होती है क्या हमारे banking sector को हमारे financial world को भी हम हिंदुस्तान में ऐसी उंचाईये पर एक एक चीज़ को ले जाएंगे साथियों बीते कुछ समय में देश में जो बड़े बड़े परिवर्तन हुए है जो योजनाएं लागू हुई है उनसे जो देश में डेटा का बड़ा पुल क्रियेट हुआ है उनका लाब banking sector को जिरूर उठाना चाहिए जैसे मैं GST की बात करूँ तो आज हर व्यापारी का पूरा transaction पारदर्श्दिता से होता है व्यापारी की कितनी ख्षमता है उसका व्यापार कहां कहां फैला हुआ है उसकी कारोबारी हिस्टिक ऐसी है इसका आप मजबूर डेटा देश के पास उफलत है क्या इस डेटा के आधार पर हमारे बैंक उस व्यापारी के सपोर्ड के लिए खूद उसके पाथ नहीं जा सकते क्या तुम्हें तुम्हेरा अच्छा कारोबार चल रहा है जैर और बढ़ाओ चल बैंक तुम्हें पर तैयार है रहे हिम्मत करो आगे निकलो तो चाहर काम और अच्छे करेगा दस लोगों को योजना के अभी जिक्र करना चाहूंगा और मुझे पक्का विश्वास है मारे बैंक के साथ क्यों ने इस स्वामित्व योजना के सबन पर सुना होगा आज सरकार और यह विश्य ऐसा है जो लोग इंटरनेश्वल इसूस को पढ़ते हूं को मालूम होगा कि सारी दुनिया इस मुद्दे से जूज रही है स्वामित्व के मुद्दे से सारा विश्वा भारत ने रास्ता खो जाएं और हो सकता है हम रिजल पर ले आएंगे यह है क्या आज सरकार टेक्नोलोजी की मदद से ड्रोन से मैपिंग कराकर देश के गाउं गाउं में लोगों को प्रॉपर्टी की ओनर्शिप के पेपर दे रही है परंपरा गदुप से लोग उस घर में रह रहे हैं कागेज नहीं उसके पास प्रॉपर्टी के ऑफिशल डॉक्युमेंट नहीं है और उसके अकारण उसको उन घर का उप्योग किसी को किराय पर देने कर लिए तो काम आ सकता है और किसी काम में नहीं आता है कि अब यह स्वामीतों के ओनर्शिप के पेपर जब उसके पास है ऑफंटिक गवर्मेंट ने दिये है कि आप बैंकों को लगता है कि चलो हम उसके पास द्रवस्ता है अब मैं गाउं के इन लोगों को जिसके पास अपने समपति उसके आधार पर उसको कुछ पैसे देनी कि मैं ओफर करूं मैं समझाओ देगो तुमारे खेत में यह करना है तो तुमको थोड़ी मदद करता हूं तुम यह कर सकते हो तुम हैंडिक काम करते हो गाउं के अंदर लोहार हो सुथार हो मैं पैसे देता हूं तुम्हें काम कर सकते हो अब तेरे घर के उपर तुम्हें पैसे मिल सकते हैं देखिए ओनर्शिप के पेपर बने के बाद बैंकों के लिए गाउं के लोगों को गाउं के युवाओं को कर्ज देना अब और सुरक्षित हो जाएग लिकिन मैं ये भी कहूँगा कि जब बैंकों की वित्तिय सुर्ख्षा बढ़ी है तो बैंकों को भी गाउं के लोगों को सपोर्ट करने के लिए खूद आगे बढ़कर के आना होगा अभी आवश्यक है हमारे देश में अग्रिकल्टर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट बहुत कम होता है को कॉर्परेट वर्ल का इन्वेस्टमेंट तो करीब करीब नके बराबर है जबकि फूड प्रोसेसिंग के लिए बहुत संभावना है दुनिया में बहुत बड़ा मार्केट है गाउं में फूड प्रोसेसिंग इंडिस्ट्री एरिकल्चर से जूड़ी मशिनरी सोलर से जुड़े काम अनेक नए फिल्ट तयार हो रहे हैं जहां आपकी मदद गाउं की तस्वीर बदल सकती है इसी तरह एक और उधार स्वनिदी योजना का भी है प्रधान मंत्री स्वनिदी योजना की वज़े से हमारे जो रेड़ी पट्री वाले भाई और भेहन है पहली बार बैंकिंग सिस्टम से जुड़े हैं अब उनकी भी डिजिटल हिस्ट्री बन रही है बैंकों को इसका लाब उठाते हुए ऐसे साथियों की मदद के लिए और ज्यादा आगया आना चाहिए और मैंने बैंकों से भी आगरा कहा है और मेरी यहां अर्बन मिलिस्ट्री को भी आगरा कहा है और मैंने सभी mayor's को भी आगरह किया है कि आपके नगर के अंदर जो ready पट्रिवाले हैं उनको mobile phone पर digital transition सिखाएए है वो थोक में माल लेगा वो भी digitally लेगा वो विकरी करेगा तो भी digitally करेगा और यह सब कोई मुश्खिल काम नहीं इंदुस्तान ने करके दिखाया है अब तो उसकी अपनी हिस्ट्री तियार होगी आज उसको 50,000 दिया है कल आप उसको 80,000 दे सकते हैं पर सो 1,500,000 रुपए दे सकते हैं उसका कारोबार बढ़ता चले जाएगा वो जादा सामान खरिदेगा जावान सामान बेचेगा एक गाउं में कर रहा है तो तीन गाउं में करना शुरू कर देगा साथिवां आज जब देश फाइनांसल इंक्लूजन पर इतनी भेहनत कर रहा है तम नागरिकों के प्रोड़क्टिव पोटेंशल को अनलोग करना बहुत जरूरी है और मैं अनलोग करना यहां तीन-चार बार सुन चुका हूँ जैते भी बैंकिंग सेक्टर की ही एक रिसर्च वैस आपने आया है आपी की तरब से आया है कि जिन राज्यों में जंदन खाते जितने जांदा खुले और जितने जांदा जंतन खाते जीवन थाए गतिविती लगातार उन जंदन खातों में चल रही हैं बैंकों का रिपोर्ट एक नहीं बात लेकर क्या आया है और उजह सुनकर के मुझे खुद को आनन्द हुआ कि बैंक का रिपोर्ट कह रहा है कि इसके कारण क्राइम रेट कम हुए है यानि बैंक वाले ने कभी सोचा नहीं होगा कि मैं पुलिस का भी काम कर रहा हूं लेकिन बाइप्रोर्ट है एक विल्दी सुसाइटी का एट्मोस्पेर क्रेट हो रहा है एक जंधन एकाउंट किसी को क्राइम की दुनिया से बाहर ले आता है इससे बड़ा जिंदिकी का प युँरे कि जब लोगों के लिए बैंकों के दरवाजे कुले थ है तो इसका प्रभाव मोनों के जीवन जीने के तरिके पर भी आया कि banking sector की इस ताकत को समझते हुए ही मैं समझता हूँ कि हमारे banking sector के साथ जो को आगे बढ़ रहा है मैं जानता हूं यहां जो लोग बैटे हैं उन से संब्धिनी बात मैं नहीं बोल रहा हूं क्योंकि यहां जो प्रतिनिजी आये थे उन्होंने अपनी बात बता हैं मैं दूसरों का प्रतिनिजी तुम लेकिन करने वाले बैंकिंग सेक्टर गया है इसलिए मेरी सारी बादचीत का सेंटर पॉइंट मेरा बैंकिंग सेक्टर है उसके लीडर्स हैं पॉब्लिक बैंक हो या प्राइवेट सेक्टर के बैंक जितना हम नागरी को में इन्वेस्ट करेंगे उतना ही नए रोजगार का निर्मार होगा उतना ही देश के युवाओं को महिलाओं को मध्यमबर को लाब होगा साथियों हमने आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के दौरान जो अहितिहासिक रिफॉर्म्स किये उन्होंने देश में नई संभावनाओं के द्वार खोले है आज कॉर्पोरेट्स और स्टार्टप्स जिस केल पर आगे आ रहे हैं वो अपुद्पूर्वा है ऐसे में भारत की एस्पिरेशन्स को मजबूत करने का फंड करने का उनमें इन्वेश करने का इस से बहतरीन समय क्या हो सकता है दोस्तों भारत में और ये बात हमारे बेंकिंग सेक्टर को भी समझना ही होगा भारत में ये आईडियां पर इंवेस्टमेंट का दोर है स्टार्ट अप्स को सपोर्ट करने का दोर है स्टार्ट अप बूल पर एक आईडिया होता है आप उसको पुछने जाओं कि एसे ट क्या है फ्लाना कुछ नहीं होता है साथियों कि आपके पास रिसोर्स की कोई कमी नहीं है कि आपके पास डेटा की को कमी नहीं है कि आप जो रिफॉर्म चाहते थे वो सरकार ने किया भी है और आगे भी करती रहे है अब आपको राष्ट्रिय संकल्पों के साथ राष्ट्रिय लक्षों के साथ खुद को जोड़ कर आगे चलना है मुझे बताया गया है कि मंत्रालयों और बैंकों को एक साथ लाने के लिए अभी अमरे सची महोदे बें लेक कर रहे थे वेब बेज प्रोजेक्स फंडिंग ट्रेकर बनाया ना तै हुआ है अच्छी बात है काफी सुविदा बढ़ेगी उसके करा में लेकिन मेरा उसमें सुझाव है यह प्रयास अच्छा है लेकिन क्या यह बहतर नहीं हो सकता है कि हम गती शक्ति पॉर्टल में ही एक इंटरफ इसकाल में भारत का बैंकिंग सेक्टर है बिग तिंकिंग और इनोवेटिव एप्रोज के साथ आगे बढ़ेगा साथ्यों एक और विशह है जिसमें अगर हम देर करेंगे तो हम पीछे रहे जाएंगे और वो है फिंटेक भारत के लोगों की हर नई चीज को एड़प करने की जो ताकत है ने वो अधभूत आज आज आपने देखा होगा कि कि फ्रूट बेजने वाले सब्जी बेजने क्यो आर कोड लगा करके बैठते हैं और कहते हैं यहां पैसो मंदिरों में डोनेशन वाले क्यो आर कोड लगा दीजिए चलेगा मतलब की फिंटेक की तरफ एक बाताउन बना है क्या हम ताय कर सकते हैं और मैं तो चाहता हूँ रेगुलर कॉंपूटिशन का वाताउन बने कि हर बैंक ब्रांच अट्लीस हंड्रेड जाता मैं नहीं करहा हूँ हंड्रेड हंड्रेड परसंट डिजिटल ट्रांजिक्सिल वाल क्लाइन होंगे और टॉप में से होंगे ऐसा नहीं कि कोई हजार दो हजार के वाला आया और उसको आपने ऐसे सोख जो बड़े-बड़े हैं हंड्रेड सबसे बड़ा मजबूत हमारे पास UPI प्लेटफॉर्म है कि हम क्यों नहीं करते हैं कि अब हम यह सोचे हमारे बैंकिंग सेक्टर में पहले क्या से थी क्लाइंट आते थे फिर हम एक टोकन देते थे फिर वो नोटे लेके आता था चाल बार गिनते थे यू यू करते रहते थे फिर दूसरा भी गिन करके वेरिफाई करता था फिर सही नोटें गलत नोटें उसमें दिमाग खपाते थे यानि एक क्लाइंट बीस मीड़ पचीश मीड़ आदे हिंटे से बड़ी मुश्किल से जाता था आज मशीन काम कर रहा है नोड भी मशीन गिन रहा है सारे काम मशीन कर रहे हैं तो बहां तो आपको टेक्नोलोजी का बड़ा मज़ा आता है लेकिन आप अभी भी हम डिजिटल ट्रांजिक्शन इस विशे को किस बात के लिए संकोच करते मैं समझ नहीं पारा हुझ नफा या घाटा उसी के तनाजू से इस मिशन को मत सोचिये दोस्तों इस जो छलांग लगाने का कालखन है न उसमें फिंटेक भी एक बहुत बड़ी पट्री है जिस पट्री से गाड़ी दोड़ने वाली है और इसलिए मेरा आगरा है हर बैंक ब्रांच कम से कम सो यह आज़ादी के अमरत महोत्सव में इसको हम साकार करके रहें कि दो हजार बाइस पंदरा अगस्त के पहले इस देश में एक भी बैंक की ब्रांच नहीं होगी जिस में कम से कम सो ऐसे क्लाइंट नहीं होगे जो हंड्रेड परसंट अपना कारोबार लें देंड डिजीटली न करते हो अब देखिए बडलाव आपको पता चलेगा जंधन ने जो ताकत का आपको अनुभू करवाया है उससे अनेक गुना ताकत की अनुभूती इस छोटे-छोटे सामर्थ से दिखेगी हमने देखाए विमेंस सेल्फ हेल्फ गुरूप मुझे लंबे समय तक राज्य में सेवा करने का मोका मिला तो हम हर साल बैंक के लोगों के साथ बैठते थे और इशू रिजॉल्व करना कुछ आगे का सोतना इचरता है करते थे और मैंने अनुभू किया कि एक बात के लिए सभी बैंक बड़े गवरों से एक बात कहते थे और वो कहते थे सावे विमेंस सेल्फ हिल्फ गूर को हम पैसे देते हैं समय से पहले लोटाते हैं पूरा का पूरा लोटा देते हैं हमें कभी चिंदा नहीं रहती है जब आपका इतना बढ़िया पॉजिटिव एक्सप्रियंस है तो इसको बल देने के लिए आपकी प्रोएक्टिव को योजना है क्या हमारे विमन सेल्फ हेल्फ गूर्प के पोटेंशल इतना जादा है जी हमारा एकनामी का ग्रास्रूट लेवल का एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स वह बन सकते हैं मैंने बड़े बड़े लोगों की बात नहीं की है मैंने छोटे छोटे लोगों की बात की है कि मुझे पता है कि धरती पर कि फाइनांस की आधुनी की वबस्ताएं कि सामान्य नागरुक की आर्थिक मजबूती का बहुत बड़ा आधार बन सकती है कि मैं चाहता हूं कि इस नई सोच के साथ कि नए संकल्प के साथ कि छलांग लगाने का मौका है है जमीन तयार है दोस्तों कि और सबसे बड़ी बात जिसके मैं बार-बार कह चुका हूं बैंक वालों को पचास बार कह चुका हूं कि मैं आपके साथ हूं देशित में सत्य निष्टा से किये हुए किसी भी काम के लिए आप मेरे शब्द लिख करके रखिए देशित यह मेरा वीडियो क्लिपिंग अपने पास रखिए मैं आपके साथ हूं आपके पास हूं आपके लिए हूं सत्य निष्टा से प्रामानिक्ता से देशित के लिए काम में कभी गलतियां भी होती है अगर ऐसे कोई कठिनाई आती है तो मैं दिवार बन करके खड़े रहने के लिए तैयार हूं लेकिन अपदेश को आगे ले जाने में हमें अपनी जिम्मेबारियों को निभाना ही होगा इतनी बड़िया मजबुच जमीन हो इतना बड़ा उसर हो आसमान को छूने की संभावना है और हम सोचने में समय बिताजें तो मैं समत्ता हूं काने वाली पीडिया हमें माप ने करेंगी बेरी आपको बहुत बहुत शुप कामना है धन्यवाद